कि अप्डेट है और कल यानि 13 जनुवरी को नोटिस आया का डीजी की तरफ से मिनिस्ट्री आप सीवी लेशन ने भेजा है नोटिस और इस नोटिस के तहत कुछ महतरपून सुचा बहुत इंपोर्टेंट थिंग फर दा ड्रोन ओनर ओनर्स बोथ चाहे वो डीजे का ड्रोन ह में है या नहीं है मतलब जा जैसे इंस लिया जैसे मर्जी लिए बहुत है इंप लोग है और कई लोग owners अज्टा से मैं सारे इंपोर्टेंड इंप्रमिशं के लिए तो अकुरिड इनफिरू मेशन तो आप जान रहते हैं क्या चीज है नोटिस और कद कथि आपने क्या कर वाना है अगर आपके बास ड्रोन है तो तो पूरा वीडियो अंदे तो देखें तो जिस रिगार्डिंग वालंटर डिस्क्लोजर नोटिस जो तेरा को आया है पूरी डिटेल इसमें दिखेंगी और इसमें आपको पूराद बता दूंगा कैसे करना तो यह आपके लिए इसका मतलब क्या है यह जो की वो ड्रोन जैसे डीजी और मी के भी ड्रोन जिसमें अभी तक नहीं बनी है क्योंकि यह कंपनिया अभी इंडिया में जैसे बात हो रही थी कि पार्टनर्शिप होगी अपडेट आएगी एप में और वह एंपी एंटी को जाएगी इसके अगर आपको डिटेल चाही रेगुलिशन की तो कार्ट पे मैं भी डाल दी है इसमें पूरा मैंने फुल प्लेलिस्ट बनाई हुई आप देख सकते हैं जाके कार्ट तो वो रेगुलिशन के तहत आप लीगली उड़ा पाएंगे अब बात यह हो रही है कि लोग इसको समझ नहीं जाता हूँ यह एक डाटा मंगा गया है बढ़ा है इंडिया में जो की इंडिया में जैसे मरीजी लिये गए गए हैं और जिस मरीजी तरह का ड्रोन हो तॉडोन हो मीडानी हो डिजे डूण हो देख जिस स्ब बंदे को ढ्रोन लिस्टिंगा मतलब है एक लिस्ट बनेगी जिसमें ड्रोन ओनर का नाम सारा कुछ कौन सा ड्रोन है उसकी फोटोग्राफ यह सब डाटा उनके पास पहुंच जाएगा एक लिस्ट बन जाएगी जिससे गौर्वर्मेंट ऑफ इंडिया को आईडिया लग जाएगा कि कितने ए पर हैं और यह इनके ओनर्स हैं यह एक डाटा कठा हो रहा है यह जब आप अनलिस्ट करेंगा बताऊंगा तो आपको दो नंबर जिनरेट होंगे ओनलाइन होना है डिश्टल स्काई प्लैट्फॉर्म की ओपर लिंक में डिस्क्रिप्शन दिये दिया है वहाँ पर जाना भ कोई भी बिल आपने भराओ वह यह मतलब उनको पता होना चाहिए कि यह ड्रोन है यह इसकी फोटो और यह इसका ओनर है और यह यहां पर रहता है बस यह डाटा उनको कठा करना उसकी लिस्ट मिनानी है यह जब आप डाल देंगे महां बग तो आपको दो नंबर्स कि यह ड्रोन लिस्ट हो गया तो दो नंबर मिलेंगे आपको और यह यह नंबर आपके युधे स्पेसिशिक होँगे आपके बस जितने मर्जिट ड्रोन हो यह आपको एक नंबर जे़िट हो जाएंगी आपको संभालका रखने मदब इस नंबर केसाब से यह register होगा कि है य अपनी चीज अपनी जो रिस्पॉंसिबिलिटी और जो और दिया गया उसको फुल्फिल कीजिए अब स्वाल आगा मैं ना करूं तो मतला आप चाहें सोचेंगे कि अगर हम ना करूएं लिस्ट तो अगर देखें फ्रेंड्स ये अब ड्रोन लिगैल्टी के लिए एक तरह से पहला स्टैप है गौर्वर्मेट अफ इंडिया का ये अगर आपने फुल्फिल नहीं किया आपके पास ड्रोन नहीं हुआ तो आगे जो प्रोसेस में बता चुकों कई बार कि ये सब कुछ डंगाना अफलाना जो भी होना है आगे लीगल ऑपरेशन ऑफ ड्रोन के लिए व और ओन नमबर होने चाहिए वह कैसे होंगे जब आप इसको एनलिस्ट करवाएंगे जिस साइट पर प्लैटफॉम पर अलग से एक वेब पेज है मैं मैं आपको दिखाता हूं कैसे करवाना है फोटो आपके बगने चाहिए एक रिस्ट आपका एड्रस का प्रूफ होना चा देगा और पनिश्मेंट तक हो सकती है विदाउट डैन और और नमबर के बीना तो बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत ज़रूरी है सभी ड्रोन के लिए ड्रोन टेक डॉक्टर का डॉक्टर रंशुमलोतर का एक मैसेज है कि परसनली मैं आपको बता रहा हूं मैं भी करवा गया है गवर्मेंट अफ इंडिया का तेरा एक दोजार बीस अब आपको लेकर जलते हैं डिसस्काइब प्लैटफॉम पर तो यह आपको आपको मिल जाएगा इंपॉर्टेंट कॉर्मेंट नोटिकेशन क्लिक है फॉर्ट नोटेस दो यू ओन ड्रोन ऑफ एनिमेक इन यह क्या है इसाबताब है आपको थोड़ा क्लोज पर कर लिया तो आपके नाम पर एक ओए नमबर ओनर्शिप अगलाजमेंट नमबर जनेट हो जाएगा यह इस एक नमबर के ऊपर आप फिर इसको साइन इन कर सकेंगे स्पोज आपके पास एक ड्रोन है आपने एक और ड्र लेट है उसे पहले आपको परवाना है तो सीधानों ने बता है कि यह लेना चाहते हैं कि इतने ड्रोन इंडिया में एक्जिस्ट कर रहे हैं तो आगे लिगल प्रॉस को आगे फर्द ले जाने के लिए तो जैसे ही आप करेंगे तो इसमें दो फॉर्म आएंगे दो जरुत हो लेना चाहिए-फालिस नमबर से और जो की आगे लॉग इंडि लेना नहीं से एक लिफिरick से और उन्द नमबर घु कर आ तो इसम जो लेकिन ओए नमबर एक होगा मतलब एक राम बंदा है राम बंदे का ओए नमबर जो गया अब राम बंदे के पास एक ड्रोन था उसने डिया नमबर ले लिए आप थोड़े दिन बाद एक और ड्रोन लेता है तो उसके लिए ओए नमबर सेम रहेगा लेकिन डिया नमबर एक और आजाएगा उसके पास तो मलब जितने आपका ड्रोन है उतने आपको डियान नमबर होंगे लेकिन आप ओनर एक हैं तो आपका वे नमबर एक होगा यह देखिए ओनर शेप ऑफ ड्रोन इंडिया विदाउट ओन डियन शेल इंवाइट पैनल एक्शन पैनल एक्शन हो सकत है फ्रेंड्स मतलब सजा वगारा हो सकती है तो बहुत इंपॉर्टेंट है बाकी एक चीज़ आपको कलीर कर दें कि लोग कह रहे हैं कि इसके बाद हमें यह रिजिस्टर हो जाएगा हम बेंदास लेगली उड़ा पाएंगे तो फ्रेंड्स यह अभी शुरुआत है यह वो इसके बाद शुरू होगा पर वह फिलाल अभी शुरू नहीं हुआ है जब होगा तो मैं आपको अपडेट कर दूँगा और क्या क्या चाहिए आपको स्केंड कॉपी ऑफ अधार कार्ड थ्री हाइई क्वालिटी फोटो जो भी आपके पास कॉपी ऑफ एनी बिल और बैंक स्टेट्मेंट मतलब बैसिकली अडरिस के लिए इनको चाहिए कॉपी ऑफ दा हाइस एड्यूकेशन जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है वह आपको डालनी है पैन कार्ड ऑफ और्गनिजिशन यह अगर आप ग्रूप में कोई डरोन आदें तब चाहिए और वाइस इ पूरी कर लें मतलब अपने कंप्यूटर में सेव कर लें और फिर उसके बाद आप इसको यहां से अनलिस्ट में ड्रोन करके कर सकते हैं जैसे यह आप करेंगे तो यहां पर आपका नाम इमेल एडरेस सारा कुछ मुबाइल नंबर पासवर्ड इसमें आप लॉग ने करेंगे तो आपका एक नंबर जोनेट हो जाएगा अब मैं फोटो खिच लेता हूं अपनी ड्रोन की तीन फोटो स्ग्राफ चाहिए थी और बाकी अधार गार्ड के भी इसमें कॉपी बेर पसकेंड है और बिल की एक चाहिए बैंक स्टेट्मेंट चाहिए वह भी यह सब डॉकमेंट्स मैं कठे कर लेता हूं तो यह था प्रोसेस बॉर्ट इजी है आप अगर आप चाहते हैं कि मैं पूरा डेमू आपको तिखा हूं इसमें मैंने प्तुड़ आपको आइडिया दिया है सिंपल आपने भर न आप नहीं है इसके बाद यह मतलब नहीं होगा कि आपका अर्जेशन नंबर हो गया यह द्रोन नहीं है यह एक ड्रोन लिस्टिंग है कि कि रिटा इंडिया में हैं किसी ड्वोट्राइटर है और कौन-कौन हैं पर यह जुरूरी बहुत है इसके भीना आपके ड्रोन सब्सक्राइब कर ले चैनल आगे अपडेट के लिए और हाँ कमेंट बॉक्स में आपको जरूर लिखना पड़ेगा अगर बहुत जाद डिमेंड आईगे तो मैं पूरा इस पे आपको डेडिकेटी बुडियो मना दूंगा कि कैसे बरना है अगर आप चाहते हैं तो अगर आ हम जरूर लिखे हैं लाइक करें और शेयर करें थैंक यू